Hi friends, welcome to my YouTube channel Akash vets. My name is doctor Akash Kumar, I am a veterinary doctor. आज का मेरा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज के इस वीडियो में मैं एक महीने का जो Puppy है उसके बारे में सारी जानकारी दूंगा कि अगर आप अपने घर में एक महीने का Puppy ला रहे हैं तो उसको आपको क्या खिलाना चाहिए, कैसे उसका डिवॉर्मिंग शेड्यूल रहता है, क्या उसका वैक्सीनेशन शेड्यूल रहता है, कैसे आप उसका manegment करेंगे, या फिर उसको कोई पैरासिटिक इन्फेक्शन हो रहा है या कोई पैरासाइट्स का इन्फेस्टेशन है उसकी बॉडी में, तब आपको क्या करना चाहिए। तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा और मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अभी तक जिन साथियों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जिससे लगातार वो मुझसे जुड़े रहें और मेरे आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन उन्हें मिलते रहें। अगर हम manegment की बात करें तो आपको Puppy को उस जगह रखना है जहां पर कंफर्ट इन्वायरमेंट हो, जहां पर उसको ऐसा स्ट्रेस फील ना हो या उसको अनकंफर्टेबल फील ना हो। तो ऐसी जगह आपको घर में डिसाइड करना है। ऐसा नहीं है कि आपने उसको कहीं स्टोर रूम में कर दिया या कहीं अकेले गार्डन में उसको रख दिया। तो ऐसी अगर आपको उसको रखेंगे तो वो बीमार होने के चांस उसके बढ़ जाते हैं। की बात करें तो सबसे पहला जो आता है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है फीडिंग। फीडिंग के बारे में अगर हम बात करें तो कोई भी आप नया Puppy अगर अपने घर में ला रहे हैं तो उसकी स्टार्टिंग में आपको फीडिंग तीन से चार बार दिन में ही आपको कराना है। फीडिंग में आप क्या-क्या दे सकते हैं, तो सबसे पहले तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, आप जहाँ से Puppy परचेज कर रहे हैं तो आप उनसे सबसे पहले पूछेंगे कि आप इसको क्या फीड करा रहे थे। अगर वो कोई फूड स्पेसिफिक खिला रहे हैं, सेरेलैक खिला रहे हैं या कोई प्रीमियम फूड जो आते हैं कॉमर्शियल, वो फूड खिला रहे हैं तो आपको उसी फूड पे रखना है। या फिर अगर वो मदर फीडिंग पे था तो उस समय आपको जो मार्केट में जो फूड मिल्क आते हैं आपको उससे स्टार्ट करने हैं, या फिर आपको जो सेरेलैक से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है, आपको अपने Puppy की कभी ओवर फीडिंग नहीं करानी है। तीन से चार बार जो आपके जो वेट हैं, जो जितना भी वो मील बताएंगे आपको उतने अमाउंट में ही देना है। दूसरी चीज़, घर में आप अननेसेसरी कोई अलग चीज़, घर का कोई एकदम खाना नहीं देंगे, या फिर आप घर में जो चीज़ खा रहे हैं उसको नहीं देना है। जो उसका फूड है प्रॉपर और जो उसकी टाइमिंग है वो एक सेट होनी चाहिए, आपको उसी टाइम पे ही उसको फूड देना है और एक प्रॉपर अमाउंट में ही फूड देना। क्लीनिंग की अगर हम बात करें, अगर आप कोई भी थर्टी डे का या फिर फोर्टी डे का अगर कोई भी आप Puppy ला रहे हैं तो उसको आपको एकदम नहलाना नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि वो बहुत ज़्यादा डर्टी हो रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा डर्ट डस्ट हो रही है, तो आप उस कंडीशन में या तो आप जो मार्केट में ड्राई बाथ आते हैं आप उसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आप वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो आप घर में ही थोड़ा ल्यूक वार्म वाटर, थोड़ा गुनगुना पानी और कॉटन के कपड़े से आप उसको साफ़ कर सकते हैं, तो वो इजीली क्लीन हो जाएगा। लेकिन आपको ऐसे सडनली आप नया Puppy लेके आए हैं और उसको आपने नहला दिया तो उस कंडीशन में उसके बीमार होने के चांस बढ़ जाते हैं। एक्सरसाइज की अगर हम बात करें तो जो Puppy है वो मेनली तीन से चार बार अगर आप दिन में खाना दे रहे हैं तो खाने के पाँच मिनट, दस मिनट में वो पॉटी या टॉयलेट कर देता है। उसके बाद आपको जो उसके टॉयज़ हैं उसके साथ आपको थोड़ा टाइम स्पेंड करना है, उसके साथ आपको खेलना है थोड़ी देर, तो उसी से उसकी एक्सरसाइज हो जाएगी। तो इसको आप अगर पाँच से दस मिनट आप खाने के बाद उसको अगर टाइम दे रहे हैं, उसके साथ खेल रहे हैं, तो उसके हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ अगर हम डिवॉर्मिंग की बात करें तो डिवॉर्मिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। अगर आप अपने Puppy को टाइम टू टाइम अगर डिवॉर्म करा रहे हैं तो उससे आपका जो Puppy है उसके बीमार होने के जो चांस हैं वो फिफ्टी परसेंट कम हो जाते हैं। तो सबसे पहली जो डिवॉर्मिंग है, मैं पहले मेरी जो वीडियो बना चुका हूँ डिवॉर्मिंग शेड्यूल पे, लेकिन आज फिर थोड़ा सा सम समराइज़ कर देता हूँ मैं। तो सबसे पहले डिवॉर्मिंग जो Puppy की है ट्वेंटी डे ऑफ एज पे हो जानी चाहिए और up to three month of age, तीन महीने की एज तक आपको हर पंद्रह पंद्रह दिन पे डिवॉर्मिंग करानी है। जब तक उसका वजन दस किलो नहीं हो जाता है उस कंडीशन में आपको जो ड्रॉपर ड्रॉप्स आते हैं, लिक्विड आते हैं, आपको one M L पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से देना है अपने Puppy को, लेकिन हर पंद्रह दिन में आपको रिपीट करना है तीन महीने की एज तक। उसके बाद अगर तीन महीने से छः महीने की एज तक अगर हम बात करें तो आपको मंथली डिवॉर्मिंग करानी है, वो चाहे आप टैबलेट से कराएं या फिर वजन के बॉडी वेट के अकॉर्डिंग आप लिक्विड से भी करा सकते हैं। तीन से छः महीने तक आपको एवरी मंथ डिवॉर्मिंग करानी है और छः महीने से ऊपर आपको हर तीन से चार महीने पे आपको डिवॉर्मिंग रिपीट करना है। तो बहुत ही सिंपल चीज़ है डिवॉर्मिंग कराना, आपको मेडिसिन केवल आपको उसको घर में देना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आप डिवॉर्मिंग शेड्यूल ज़रूर फॉलो करें जिससे आपका जो डॉग की हेल्थ है वो आपको प्रॉपर उसकी ठीक रहे। वैक्सीनेशन की अगर हम बात करें तो वैक्सीनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप वैक्सीनेशन प्रॉपर टाइम पे करा रहे हैं तो आपके जो पप, Puppy है डॉग है उसके बीमार होने के जो चांस होते हैं एट्टी परसेंट कम हो जाते हैं अगर आप प्रॉपर वैक्सीनेशन करा रहे हैं। तो सबसे पहली वैक्सीन है वो तीस दिन की एज पे उसको लग जानी चाहिए, जो बहुत ही ख़तरनाक वायरल जो डिजीज़ हैं जैसे कैनाइन पार्वो वायरस हो गया, कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस हो गया, तो ऐसी बीमारियों के लिए जो वैक्सीन लगती है तीस दिन की एज पे लग जानी चाहिए। उसके बाद बयालीस से पैंतालीस दिन पे उसका जो सेवन इन वन है, एट इन वन जो भी वैक्सीन आती है वो उसको लगवाना है आपको। इक्कीस दिन बाद उसका बूस्टर लगवाना है, देन उसको एनुअली हो जाता है, साल में हो जाता है। उसके बाद तीन महीने की एज पे आपको एंटी रेबीज लगवाना है, इक्कीस दिन बाद उसका बूस्टर लगवाना है और एनुअली फिर आपको वैक्सीनेशन कराना है। तो आपको वैक्सीनेशन शेड्यूल ज़रूर फॉलो करना है अगर आप अपने घर में आपका Puppy है तो वो उसकी हेल्थ के लिए और आपके लिए भी अच्छा रहेगा। पैरासिटिक इन्फेक्शन की अगर हम बात करें, अगर आपके घर में कोई Puppy है, अगर उसके बॉडी में कोई पैरासाइट्स अगर आपको दिख रहे हैं, कोई टिक्स, माइट्स, फ्ली, इस टाइप का कोई अगर पैरासाइट्स दिख रहे हैं तो आपको उसका ट्रीटमेंट इमीडिएटली करना बहुत ही ज़रूरी है। और ऐसी कंडीशन में अगर आप इग्नोर इस चीज़ को करते हैं तो वो आपके Puppy के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। तो अगर आपके Puppy में कोई भी इस तरह का पैरासाइट्स दिख रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको जो एंटीटिक और फ्ली जो पाउडर आते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो ज़्यादा छोटा तीस दिन, चालीस दिन का, पचास दिन के Puppy में आप स्पॉट ऑन जो सॉल्यूशन आते हैं आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप अपने जो पैरासाइट इन्फेक्शन हो रहा है उससे आप अपने Puppy को बचा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने घर में कोई Puppy लाने का सोच रहे हैं या आप अपने घर में कोई आपके Puppy है तो आज की जितनी भी मैंने बातें बताई हैं इन बातों को ज़रूर ध्यान में रखें और अगर इन चीज़ों को आप ठीक से फॉलो करते हैं तो आपका जो Puppy है श्योरली बहुत ही हेल्दी रहेगा और ठीक रहेगा, वो कभी बीमार नहीं होगा। तो आज का मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और thank you so much for watching my video. Stay healthy, keep loving always your pets. Thank you.